आज हम एक ऐसी सक्सियत से आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं जो अपने सर्वो पर पुरी जीवन समाज सेबा काईए इसको समाज सेबा में लगा दिया। आप देख रहे हैं जिस व्यक्तिको तस्वीरों में ये दद्दा 86 यानि की 96 साल की उमर है और ये फेरी लगाते हैं कपड़े की, ये जो बजन टांगे हैं लगबक 40 किलो बजन है और 86 साल की उमर में 40 किलो बजन लेकर पेरी लगाना हम समझते हैं बहुत ही मुश्किल की बात आइए दद्दा से बात करते हैं थोड़ा दद्दा क्या नाम है राम दयाल कहां के रहने वाले यह आप फेरी लगाते हैं कितनी उमर है आप कोई लगाँ अज़स्कार कोई लगाँ पेडा है कितने बच्छे करते क्या और माश्टर रां अनुब है दोगाँ ड़िध्य लग अच्छास श्रकारी माश्टर रोगई और मोटरश बेरी जातों कोई कोई अच्छा वाँ सब कोई motor cycle से जाता है, कोई four wheeler से जाता है, आप पैड़ा ली जाते हैं, आप पैड़ा ली जाते हैं, क्या बात है साब, बहुती सोचने वाली बात है, 46 साल की उम्र में, 40 किलो बजन पीठ पर रखके, आप घूमते हैं, फेरी लगाते हैं, आपके यहां बच्चे नहीं कहते, लेकिन अपने आपको फिट रखने के लिए, हमने जब बात की, तो अद्दा काईग लिए ही काम करते हैं, पेट गला है, पेट गला है, मला अब बच् कोई तीटी है, कोई बिएड किये हुए है, लेकिन साइद बेरोजगारी की मारे, जैसा कि आप बता रहे हैं, कोई तीटी है, कोई बीएड किये हुए है, लेकिन साइद बेरोजगारी की मारे, आप समझ सकते हैं इस इंसान को देख सकते हैं 86 साल की उम्र में 40 किलों का बजन अपनी पीठ पर लाद करके फेर ही लगाते हैं जब कि कोई प्रेसर नहीं कोई बच्चा नहीं कहता है लेकिन फिर भी अपने आप में आज पिठ हैं 86 साल के उम्र में दद्दा किसे ओपरकारिक बीमारी तो नहीं है को बढ़िया खाते पीते चलते हैं खाने हम क्या लेते हैं धराब ने पीते हैं अब ये भी एक सोचने वाली बात है मीट मदिरा से दूर बहुत दूर साकाहारी भोजन करके च्छासी साल की उम्र में आप जो है समाज सेवा ही कहिए अपने वैसे तो पेट लिए बता रहा है कि बने पेट लिए लेकिन जिनके बच्चे बड़े बड़े हों तो उनको काम किया वसकता नहीं होती है इस उम्र में आदमी अपने घर बैट के आराम करता है लेकिन आप काईदा समाज की सेवा में लगे हूँ.